हमारे YouTube चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम सनातन धर्म और संस्कृति से जुड़ी रोचक जानकारियां आप तक पहुंचाते हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रोचक जानकारियों का आनंद उठाते रहिए। आज हम बात करेंगे फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी की। सनातन संस्कृति में एकादशी व्रत का अपना विशिष्ट स्थान है। भगवान विष्णु को समर्पित ये व्रत महीने के दोनों पक्षों की एकादशी तिथि को रखा जाता है। इस तरह साल भर में 24 एकादशी होती हैं। अधिक मास होने पर 2 एकादशी बढ़ जाती हैं। हर एकादशी को अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो चलिए जानते हैं फाल्गुन शुक्ल पक्ष की एकादशी के बारे में, जिसे आमलकी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इसे रंगभरी एकादशी भी कहते हैं। आमलकी एकादशी 24 मार्च दिन बुधवार को है। आमलकी एकादशी भगवान को अत्यंत ही प्रिय है। कहा जाता है कि आज के दिन भगवान विष्णु ने आंवले को आदि वृक्ष के रूप में प्रतिष्ठित किया था। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आमलकी एकादशी व्रत की विधि क्या है। एकादशी से एक दिन पहले सात्विक भोजन करें। सुबह जल्दी उठकर स्नान करें। स्नान के बाद व्रत का संकल्प लें। आंवले के वृक्ष के पास भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित करें। विधि विधान से पहले आंवले की पूजा करें और उसके बाद विष्णु भगवान की पूजा करें। वैदिक मंत्रों से ध्यान, आवाहन और प्राण प्रतिष्ठा कर आसन अर्पित करें। पुनः पाद्य, अर्घ्य, आचमन और स्नान अर्पण करें। पंचामृत से स्नान कराने के बाद शुद्ध जल से स्नान कराएं। वस्त्र, उपवस्त्र, यज्ञोपवीत, चंदन, कुमकुम, फूल, फूल की माला के साथ सुगंधित इत्र अर्पण करें। भगवान को तुलसी दल और तुलसी मंजरी अवश्य चढ़ाएं। साथ ही आज के दिन आंवला अवश्य चढ़ाएं। अपने सामर्थ्य के अनुसार नाना प्रकार के पकवानों सहित पंचमेवा मिठाई का भोग लगाएं और फल अर्पण करें। लौंग, इलायची और सुपारी के साथ तांबूल यानी पान अर्पण करें। फिर दक्षिणा और आरती के साथ भजन करें। वैसे तो एकादशी का व्रत निर्जला रहा जाता है, लेकिन अगर संभव नहीं हो तो फलाहार कर सकते हैं। मोह माया से दूर रहकर इस दिन भजन कीर्तन करना चाहिए। दिन भर भगवान विष्णु का ध्यान करें। पूरा दिन व्रत रखने के बाद शाम को भगवान विष्णु की पूजा करें और अपनी इच्छा अनुसार उन्हें भोग लगाएं। एकादशी के दिन विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है।
चलिए अब जान लेते हैं कि पारण कब करें। किसी भी एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि में करना चाहिए। द्वादशी में किसी जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन कराएं। दान दक्षिणा देकर व्रत का पारण करना चाहिए। 25 मार्च दिन गुरुवार को रात 5:02 तक द्वादशी है। चलिए अब जान लेते हैं आमलकी एकादशी का महत्व क्या है। आमलकी एकादशी का व्रत महान पुण्यप्रद है। आमलकी एकादशी का व्रत करने वाला सब पापों और दुखों से छुटकारा पाता है। इस एकादशी को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष प्रदान करने वाला माना गया है। इस दिन आंवले के वृक्ष की पूजा करने से माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से सुख समृद्धि की प्राप्त होती है। इसे रंगभरी एकादशी भी कहते हैं। रंगभरी एकादशी मुख्य रूप से भगवान शिव और पार्वती को समर्पित है। ऐसी मान्यता है कि विवाह के पश्चात मां पार्वती को लेकर भगवान भोलेनाथ इसी दिन पहली बार काशी आए थे। आज बाबा विश्वनाथ के श्रृंगार का विशेष महत्व होता है और इसी दिन से काशी में होली के पर्व की शुरुआत भी हो जाती है। यह पर्व लगातार 6 दिनों तक चलता है। धर्म और संस्कृति से जुड़ी रोचक जानकारियों के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर।